पेसा बोलता है नहीं बोलता ये तो मुझे नहीं पता लेकिन सबकी बोलती बंद जरूर कर देता है पेसों को लिकरो जो भी भरम आपके मन में आज तक बने हैं इस वीडियो को देखने के बाद में वो सारे भरम आज तूटने वाले हैं बचपन से ही कई बार हमने ये बात पढ़िया सुनी होगी कि पेसे से बोजन तो खरीदा जा सकता है लेकिन भूख नहीं लेकिन जब भूख लगीगी और जेब में पेसा नहीं होगा तब क्या करोगे आपने ये बात भी कई बार सुनी होगी कि पेसे से बिस्तर तो खरीदा जा सकता है लेकिन नीन नहीं लेकिन जब बहुत ज़्यादा नीन आ रही होगी और ठीक से सोने के लिए बेट नहीं होगा बारिश में गिले फर्ष पर या फिर एसी छट के नीचे जब लोग कपड़ों में पहचान ढूंडेगे ना जब सेहस से ज़्यादा दवाई के दाम की फिक्र होगी ना तब पता चलेगा कि पेसा कितना ज़रूरी होता है अभी रिसेंटली में इस्टाग्राम की एक पोस्ट बना रहा था जिसमें लिखा था कि पेसा आपकी लाइफ की 99.9% प्रोब्लम को सॉल्व कर सकता है और उसी टाइम पर मेरा एक फ्रेंड मेरे पास में बेटा था और उसने मुझे से कहा कि यहाँ पर तु मेरे लिए 100% लिखते तब मुझे पता चला कि पेसा भगवान तो नहीं है लेकिन भगवान से कम भी नहीं है कई भार लोग Whatsapp पर इस तरह का status लगाते हैं जब जब में रुपे हो तो दुनिया आपकी ओकात देखती हिए और जब में रुपे ना हो तो दुनिया अपनी ओकात दिखाती है और लोग इस तरह के status सिर्फ तभी लगाते हैं लेकिन जब टाइम निकल जाता है तब उन्हें पता चलता है कि पेसा कितना ज़रूरी होता है पेसा कमाओ, पेसा कमाना कोई बूरी बात नहीं है लेकिन सिर्फ पेसा ही मत कमाओ पेसा जिन्दगी नहीं है लेकिन जिन्दगी का एक बहुत important part है तो इस most important part को underestimate मत करो और जैसा कि मैंने starting में बताया था कि पेसे से बोजन खरीदा जा सकता है लेकिन भूख नहीं ये बात भी काफियात तक सही है लेकिन सिर्फ इसी बात को लेकर ये सोचना कि पेसा बुरा है ये भी गलत है पेसे से सारी एशोराम की चीज़ेक तो खरीदी जा सकती है लेकिन जिन्दगी का असली सुकून जो होता है वो कभी भी पेसो से नहीं खरीदा जा सकता लेकिन लाइफ के कुछ नीर्स होती है जिनके लिए पेसा बहुत जरूरी होता है तो खुब मिनत करो और खुब पेसा कमाओ और ना से पेसा कमाओ बलकि अपनी लाइफ को इंजोई भी करो और उस पेसो को इन्वेस भी करो तो आज के इस वीडियो में इतना ही मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में थैंक्स फ़र वच्छिं